Guys welcome back to Kavman's food. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Mango Fruit Cake की रेसिपी, जो बहुत ही सॉफ्ट, स्पॉन्जी, मॉइस्ट, बिल्कुल बेकरी स्टाइल जैसा बनता है। एगलेस और without oven के हम इसको बनाएँगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। अभी चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने छः इंच का केक टिन लिया है। इसको हम बटर पेपर से अच्छे से कवर कर देंगे। ये देखिए, इसको मैंने अच्छे से कवर कर दिया है। अभी हम यहाँ पर हाफ कप मिल्क लेंगे। इसको हमें मिल्क को हमें रूम टेम्परेचर का ही लेना है। सारे इंग्रेडिएंट्स हमें रूम टेम्परेचर पर लेना है। अभी वन फोर्थ कप हम यहाँ पर ऑयल लेंगे। ऑयल हमें बिना फ्लेवर का लेना है। और यहाँ पर हाफ कप हम पिसी हुई चीनी लेंगे। आप चीनी को घर पर भी पीस कर उसको छान कर यूज कर सकते हैं। अभी हम इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम एक छन्नी लेंगे, इसमें एक कप मैदा लेंगे। एक मैदे को हम अच्छे से छान लेंगे। अभी यहाँ पर मैंने मैदा ली है। अभी यहाँ पर मैं वन टीस्पून यहाँ पर बेकिंग पाउडर लूंगी। बेकिंग पाउडर डाल दिया है। अभी यहाँ पर हाफ टी स्पून हम बेकिंग सोडा लेंगे और तीनों को हम अच्छे से छान देंगे। ये देखिए, हम इसको हम इसको अच्छे से छान लेंगे। अभी हम इसको बिल्कुल हल्के हाथ से हमें इसको मिक्स करना है, ओवरबीट नहीं करना है। धीरे धीरे हम इसको मिक्स करते जाएँगे, बिल्कुल हल्के हाथ से हम इसको मिक्स करेंगे। ये देखिए, बैटर हमारा अच्छे से मिक्स होता जा रहा है, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़ेंगे। ये देखिए, अच्छे से बैटर मिक्स हो गया है। अब मिक्स हो गया है। अभी हमें इसमें बिल्कुल ध्यान रखना है कि इसमें एक भी लम्स नहीं होना चाहिए और ये अच्छे से मिक्स हो गया हो। अब हम इसमें मैंगो की हाफ कप प्यूरी ऐड करेंगे। ये मैंने घर पर ही बनाया है। आप एक कप मैंगो लेकर उसको मिक्सी में पीस कर छान कर प्यूरी निकाल लीजिए। ये जो मैंगो का पल्प है, अब इसमें हम केक में ऐड करेंगे। ये देखिए, कलर भी बहुत अच्छा आया है। अब मैं यहाँ पर दो ड्रॉप जेल कलर के यूज करूंगी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो यूज कर सकते हैं और आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इस जेल कलर भी बहुत अच्छा आया था, बट मैं यहाँ पर जेल कलर का यूज कर रही हूँ। ये देखिए, बैटर हमारा बिल्कुल रेडी है। अभी ये देखिए, बैटर की कंसिस्टेंसी देख लीजिए, बैटर बिल्कुल स्मूथ और बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम इसे केक टिन में ट्रांसफर कर देंगे। अभी हम देखिए केक टिन में इसको हम ट्रांसफर कर देंगे और इसको हमें बहुत ओवर टैप टैप नहीं करना है, केवल ओनली आपको टू टाइम्स इसमें टैप करेंगे और ऊपर से इसको टूटी फ्रूटी डाल देंगे। आप चाहें तो इसे मेहंदी में कोट करके भी डाल सकते हैं, बट मैं ऐसे ही डाल रही हूँ। ये पतीला प्री हीट हो चुका है। अब इसको हम पैंतीस से चालीस मिनट के लिए बेक होने के लिए छोड़ देंगे और इसको हम ढक देंगे। आपको बार बार इसे ओपन करके चेक नहीं करना है, पैंतीस से चालीस मिनट के बाद ही चेक करें। ये देखिए, तीस से चालीस मिनट हो चुके हैं, केक हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है गाइस। इसको टूथपिक डालकर हम चेक कर लेंगे। ये देखिए, टूथपिक हमारी क्लीन है, इसका मतलब केक हमारा अच्छे से बेक हो गया है। अब आप इसे कम्प्लीटली ठंडा होने के बाद ही अनमोल्ड करें, बट मेरी बेटी को बहुत जल्दी था खाने के लिए तो मैं इसे अनमोल्ड कर रही हूँ गाइज। और मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ केक कितना सॉफ्ट, स्पॉन्जी एंड मॉइस्ट बना है। ये देखिए केक कितना टेस्टी और कितना यम्मी बना है गाइस।
ये देखिए, प्लीज़ अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसे लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करना, जिससे मैं जब नेक्स्ट वीडियो डालूँ तो आप तक मेरा नोटिफिकेशन मिल सकते हैं। जब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा। Thank you for watching me.